हेलो हिप हॉप लिसनर्स, तो कैसे हो आप लोग। तो भाइयों सबसे पहले मैं बात करने वाला हूँ प्रधान के बारे में। तो भाइयों प्रधान ने अपने INSTAGRAM में एक पोस्ट डाला है और वो पोस्ट से लग रहा है कि उनका बहुत ही जल्दी एक ट्रैक आने वाला है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो। तो जल्दी आप लोग को ये गाना देखने को मिलने वाला है प्रधान का। तो जब भी इसकी कुछ अपडेट्स आती है मैं आप लोग को बता दूंगा। तो अब नेक्स्ट अपडेट की तरफ बढ़ते हैं। तो ये जो अपडेट है वो किंग की तरफ से आ रही है। तो भाइयों किंग ने अपने इंस्टा पे एक स्टोरी डाली है कुछ ऐसी, shutting down 2020 another one surprising soon. तो आप लोग वेट कर सकते हो, किंग का भी बहुत ही जल्दी एक सरप्राइज ट्रैक आने वाला है। तो अब नेक्स्ट अपडेट की तरफ बढ़ते हैं। तो ये जो अपडेट है वो शेक्सपियर की तरफ से आ रही है। तो भाइयों शेक्सपियर ने अपने INSTAGRAM में एक स्टोरी डाली है और उन्होंने अपने नेक्स्ट ईपी की अनाउंसमेंट कर दिया है। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो hashtag mood swings next EP. तो अब नेक्स्ट अपडेट की तरफ बढ़ते हैं। तो अब मैं बात करने वाला हूँ emiway bantai के बारे में। तो भाइयों emiway bantai का जो खत्म डिस ट्रैक था वो अभी यूट्यूब पे क्रॉस कर चुका है 100 मिलियन व्यूज़ और इसी के साथ एमिवे के चार गानों के 100 मिलियन प्लस व्यूज़ हो चुके हैं, जिसमें पहला है मचाएंगे, दूसरा है फिर से मचाएंगे, तीसरा है समझ में आया क्या और चौथा है ख़त्म। तो आप लोग का इस चीज़ के बारे में क्या कहना है मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। तो हम नेक्स्ट अपडेट की तरफ बढ़ते हैं। तो ये जो अपडेट है वो krsna की तरफ से आ रही है। तो भाइयों krsna ने अपने इंस्टा पे एक स्टोरी डाली है जिसमें वो अपने यूट्यूब चैनल का लिंक शेयर करते हैं और नॉर्मली krsna ऐसा करते नहीं है। तो इस चीज़ से मुझे ऐसा लग रहा है कि krsna का शायद कोई सा ट्रैक आने वाला है जो कि उनके चैनल से ड्रॉप होगा। तो आप लोग वेट करो, जैसी भी कुछ अपडेट्स आएगी मैं आप लोग को बता दूंगा। तो अब नेक्स्ट अपडेट की तरफ बढ़ते हैं। तो अब मैं बात करने वाला हूँ डिवाइन और ikka के बारे में। तो भाइयों ikka की जो एल्बम है आई एल्बम, उसका फर्स्ट ट्रैक ड्रॉप हो चुका है जिसका नाम है Level Up और ये ऑफिशियल म्यूजिक वीडियो के साथ में आया है मास अपील इंडिया के यूट्यूब चैनल से। फिलहाल ये इंडिया में ट्रेंड कर रहा है 15 नंबर पे। तो आप लोगों ने ये गाना सुना है या फिर नहीं बताओ मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में, और अगर सुन लिया है तो कैसा लगा है आप लोगों को। मैं अपना ओपिनियन दूं तो मुझे खास करके इस गाने का म्यूजिक पसंद आया है जो कि डीजे मिसी के ने प्रोड्यूस करा है। इसके अलावा ikka के वर्सेस भी काफी हार्ड है। बाकी आप लोग अपना ओपिनियन बताओ कि आप लोग को किसका ज्यादा पसंद आया, ikka का या फिर डिवाइन का। ikka के दो वर्स है और डिवाइन का एक। तो अब नेक्स्ट अपडेट की तरफ बढ़ते हैं। तो ये जो अपडेट है वो Shloka की तरफ से आ रही है। तो भैया Shloka का भी ट्रैक आउट हो चुका है जिसका नाम है Shok. तो आप लोग ये गाना जाके सुन सकते हो, इसका लिंक आप लोग को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो अब नेक्स्ट अपडेट की तरफ बढ़ते हैं। तो ये जो अपडेट है वो राजा कुमारी की तरफ से आ रही है। तो भैया कल सुबह राजा कुमारी का एक ट्रैक आने वाला है मास अपील से और ये सुबह 9 बजे देखने को मिलेगा आप लोग को। तो अब नेक्स्ट अपडेट की तरफ बढ़ते हैं। तो ये जो अपडेट है वो सिकंदर काहलों और raftaar की तरफ से आ रही है। तो भाई सिकंदर काहलों ने कुछ ऐसी स्टोरी डाली अपने इंस्टा पे। तो ये उनके एक ट्रैक का प्रोजेक्ट है जिसमें raftaar भी है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो raftaar main, raftaar punch patch, raftaar backing. तो देखते हैं ये ट्रैक कब तक आता है। जैसी कुछ अपडेट्स आएगी मैं आप लोग को बता दूंगा। इसके अलावा raftaar से रिलेटेड एक और अपडेट है। तो भाइयों मैंने कुछ महीने पहले आप लोग को बताया था कि raftaar जो है वो एक मूवी प्रोड्यूस करने वाला है जिसका पोस्टर आज रिलीज हो गया है। मूवी का नेम है संगीन, स्टारिंग नवाजुद्दीन सिद्दीकी और पोस्टर में आप लोग देख सकते हो written and directed by Jaideep Chopra. Music जो दिया है वो raftaar ने दिया है और produced by Gurjeet Singh and Ankit Khanna. तो 2021 में आप लोग को ये मूवी देखने को मिलने वाली है, तो आप लोग इंतजार कर सकते हो। जैसी भी कुछ अपडेट्स आएगी इससे रिलेटेड मैं आप लोग को बता दूंगा। तो अब नेक्स्ट अपडेट की तरफ बढ़ते हैं। तो अब मैं बात करने वाला हूँ रॉप्सी वर्सेस 47 कंट्रोवर्सी के बारे में। तो भाई रॉप्सी ने अपने INSTAGRAM में और कुछ स्टोरीज डाली है और यहाँ पे आप लोग वो स्टोरीज देख सकते हो।
है नाम मेरा तेजी से बन रहा है भाई, तेरा करे बीट भसम, तेरा गाना एसी से ठंडा है जैसे मारा नीसी ने कमबैक।
This is from the last year, Naezy ने तो कुछ नहीं कहा था। The next time you post hate comments on my SOCIAL MEDIA, याद रखना that you support this jealous sneak disser. तो मेनली ये जो स्टोरी है वो 47 के फैंस के लिए है जो कि रॉप्सी को हेट दे रहे हैं। तेरा गाना एसी से ठंडा है जैसे हमारा नेजी ने कमबैक, 47 की लाइन है ये। और नीचे लिखता है रॉप्सी, स्किल्स एंड कंटेंट में नेजी तुझसे 500 गुना बेहतर है, यू जेलस स्नीक डिसर। तो इसके बाद से भी उन्होंने कुछ स्टोरीज डाली है जो कि आप लोग वीडियो पॉज करके देख सकते हो।
एक दूसरे को डिस कर रहे हैं। सो मेरे को ऐसा लगता है, ये मतलब ये मेरी सोच है, मुझे ऐसा लगता है कि यू नो हम क्या हिप हॉप सीन को एक दूसरे को डिस कर करके बढ़ाना है या मतलब किसी और तरीके से भी हम हिप हॉप सीन को अपलिफ्ट करेंगे?
यार इसके अंदर बस यही है कि शॉर्टकट मिल गया लोगों को। ये चीज़ शुरू हुई थी लास्ट ईयर इसी आई थिंक यही टाइम चल रहा था, एक साल हो गया इस चीज़ को ना।
हम्म। हाँ, दो हज़ार एक साल हो गया, एक साल से ऊपर।
तो अभी जो हिप हॉप के लिसनर्स है यार, 70 से 80% लोग वही सुन के ही आए हैं। 47 का कोई डिस करेगा तो 47 क्या करेगा? तो मेरा आज भी वही जवाब है, अगर रैपर मेरे से बढ़िया हुआ या अगर उसका डिस वर्थ हुआ तो मैं गांड फाड़ दूंगा।
तो हम नेक्स्ट अपडेट की तरफ बढ़ते हैं। तो ये जो अपडेट है वो चीरफाड़ की तरफ से आ रही है। तो भाई वो चीरफाड़ का एक ट्रैक आया है जो कि है Sharaj के साथ में, गाने का नेम है Bawa Ankhe Niche Kar और यह है हिंदी ट्रैप मेटल। तो आप लोग ये जाके सुन सकते हो, इसका लिंक मैं आप लोग को डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो बस दोस्तों आज के लिए इतनी अपडेट्स थी। तो मिलता हूँ अब नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।